पुलिस ने 3 सितंबर को मार पेट कर इरिक्षा लूटनी के मामले का आज खुला सकर दो भाईयों को गिराफतार किया है पुलिस अदिशक नगर अमित कुमार आनद के मुताविक पुलिस ने इनके पास से लूटा गया इरिक्षा पी बरामत कर लिया है दोनों भाईयों ने पुलिस पूस्ताज में बताए कि उनके ओपर बजार की देनदारी बढ़ गई थी और वे उसे चुकाने में नाकाम थे आई देन तकादे करने वालों से परिशान होकर उनके दिमाग में एक आईडिया आया और उन्होंने तीन स्टमबर को एक इरिक्षा मचरिया गाउं तक चलने के लिए 400 रुपे में बुक कराया इरिक्षा बुक कराकर जब ये दोनों भाई सूनसान इलाके में पहुँचे तो इन्होंने इरिक्षा चालक के साथ मार पीटके और उसे वहीं धक्का देकर उसका इरिक्षा लेकर फरार हो गए लूट का शिकार पीडित इरिक्षा चालक ने पुलिस को सूचना दी, पुलिस ने लूट का मामला दर्च कर आप राध्यों की तलाश कर तीन सितंबर को हुई इस घटना का आज खुलासा कर लूट की घटना को अंजाम देने वाले दोनों भायों को गिरफतार का लूटी हु है, इननोंने पूष्टाच में बताया है कि शाम को उनोंने एरिक्षा हैर किया था जो मच्छरिया गाँ जाने क solamente आप पर इस ब्रॉट कर इसके ट्राइवर के साथ मार्पीट करी तक इरिक्षा लूटके फरार हो गया है इसमें आज इनको ग्रफतार तर जेल विज़ा जा रहा है ये आपस में तचेरे तहेरे भाई है और इनके पूरू अपरादी के जियास के बारे में जानतरी की जा लिए अभी तक अमने कोई अपरादी पायर नहीं गया है इनोंने जो पूस्ता जो बताया है कि इनकी उपर उ इनकी जो ओचारे तरिजड़ को कि जाँ है बताया है